व्यूअर्स, हम पढ़ने कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान में समकालीन भारत मतलब भूगोल विषय के अध्याय दो के प्रश्नोत्तर और अध्याय वन और वन्य जीव संसाधन। तो इसमें जो पहला प्रश्न दे रखा वह है बहुवैकल्पिक प्रश्न। इसमें है इनमें से कौन सा संरक्षण तरीका समुदायों की सीधी भागीदारी नहीं करता? तो इनमें से कौन सा ऐसा तरीका है जो समुदायों की सीधी भागीदारी नहीं करता? यह ऑप्शन दे रख दे रखे हैं संयुक्त वन प्रबंधन, चिपको आंदोलन, बीज बचाओ आंदोलन और वन्य जीव पशु विहार का परिसीमन। तो इसका उत्तर आएगा वन्य जीव पशु विहार का परिसीमन। तो हम भूगोल विषय के सभी प्रश्नोत्तर तैयार करेंगे। पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों के अलावा भी जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसके वीडियो बनाए जा रहे हैं, जिससे आपकी सामाजिक विज्ञान की संपूर्ण तैयारी हो जाएगी और बोर्ड एग्जाम में आपके बहुत ही अच्छे अंक आएंगे। इसके साथ ही सामाजिक विज्ञान में आपको जो भी कमी लग रही है या जो भी आपको चाहिए वह आप कमेंट करके बता सकते हो कि आपको क्या तैयारी करनी है। तो अगला भी प्रश्न देखते हैं। इसके बाद प्रश्न नंबर दूसरा है, निम्नलिखित का मेल करें। तो यहाँ पे दे रखा आरक्षित वन, रक्षित वन और अवर्गीकृत वन, जबकि इस तरफ दे रखा सरकार और व्यक्तियों के निजी और समुदायों के अधीन अन्य वन और बंजर भूमि। दूसरा है वन और वन्य जीव संसाधन संरक्षण की दृष्टि से सर्वाधिक मूल्यवान, और तीसरा है वन भूमि जो और अधिक क्षरण से बचाई जाती है। तो सबसे पहले आरक्षित वन, तो आरक्षित वन में आएंगे वन और वन्य जीव संसाधन संरक्षण की दृष्टि से सर्वाधिक मूल्यवान वन। इसके बाद है रक्षित वन होंगे वन भूमि जो और अधिक क्षरण से बचाई जाती है, और अवर्गीकृत वन में आएंगे सरकार, व्यक्तियों के निजी और समुदायों के अधीन अन्य वन और बंजर भूमि। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में दीजिए। तो इसमें दो प्रश्न है और दोनों ही कॉपी में तैयार करेंगे। प्रश्न नंबर चौथा भी कॉपी में ही लिखकर तैयार करेंगे, जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। प्रश्न नंबर तीसरा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में दीजिए। इसमें पहला प्रश्न है, जैव विविधता क्या है, यह मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? जैव विविधता क्या है, यह मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? तो इसका उत्तर है, पृथ्वी पर पाए जाने वाले विभिन्न जीवों की प्रजातियां, उनके पारस्परिक संबंध एवं पर्यावरण से उनका संबंध जैव विविधता कहलाता है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले विभिन्न जीवों की प्रजातियां, क्योंकि पृथ्वी पे विभिन्न प्रकार के जीव पाए जाते हैं, बहुत सी प्रजातियां उनकी, उनके जो पारस्परिक संबंध है और पर्यावरण से उनका संबंध, ये सभी मिलकर जैव विविधता कहलाते हैं। ये मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि मानव और दूसरे जीवधारी एक जटिल पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं, जिसका हम मात्र एक हिस्सा है और अपने अस्तित्व के लिए इसके विभिन्न तत्वों पर निर्भर करते हैं।
तो इसका जो यह महत्वपूर्ण क्यों है? यह मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि मानव और दूसरे जीवधारी एक जटिल पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं, जिसका हम मात्र एक हिस्सा हैं और अपने अस्तित्व के लिए इसके विभिन्न तत्वों पर निर्भर करते हैं। जैसे मनुष्य पेड़ पौधों पर निर्भर है, यदि पेड़ पौधे वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड नहीं लेंगे और ऑक्सीजन नहीं छोड़ेंगे तो हमें अपने प्राणवायु ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। इस प्रकार से एक पूरा ही तंत्र होता है जिसमें एक जीवधारी दूसरे जीवधारी पर या पारिस्थितिक तंत्र पर निर्भर होता है और उसके बिना उसका जीवन संभव नहीं होता है। तो हमने यहाँ समझ लिया कि जैव विविधता क्या और ये मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है। इसके बाद इसी का जो दूसरा प्रश्न है वह है, विस्तार पूर्वक बताएँ कि मानव क्रियाएँ किस प्रकार प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास के कारक है। विस्तार पूर्वक बताएँ कि मानव क्रियाएँ किस प्रकार प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास, ह्रास मतलब उसकी कमी के कारक है। तो इसका उत्तर होगा, मानव क्रियाएँ निम्नलिखित प्रकार से प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास के कारक है। तो इसके कारण हम यहाँ बताएँगे। पहला है वनों की अत्यधिक कटाई से वनस्पतियों व प्राणियों का ह्रास हुआ है, क्योंकि वनों की अधिक कटाई होगी तो वनस्पति और प्राणी का ह्रास होगा, उनकी कमी होती जाएगी। दूसरा है अवैध शिकार से कई वन्य जीवों की प्रजातियाँ विलुप्त हो गई है और कुछ विलुप्त होने के कगार पर है। अवैध शिकार से ऐसे वन्य प्राणी जिनकी संख्या कम है वो विलुप्त होते जा रहे हैं और कुछ प्राणी ऐसे हैं जो विलुप्त होने के कगार पर खड़े हैं क्योंकि उनकी संख्या बहुत ही कम बची है। इसके बाद तीसरा पॉइंट है, जनसंख्या वृद्धि से मानव की आवश्यकताएँ बढ़ती जा रही है, जिससे भूमि व वनों का अत्यधिक दोहन हो रहा है। भूमि और वनों का अत्यधिक दोहन होने से भी वनस्पति और प्राणियों की कमी होती जा रही है, क्योंकि भूमि पर जनसंख्या अधिक होने के कारण मानव अपनी क्रियाएँ करने लग जाता है, जिससे वहाँ की जो प्राकृतिक वनस्पति है वह खत्म हो जाती है। इसके साथ ही वहाँ जो जीव पाए जाते हैं, जो प्राणी पाए जाते हैं, वह भी कम होते जाते हैं क्योंकि उनका आवास नष्ट हो जाता है। इसके बाद चौथा पॉइंट है अति पशुचारण। पशुचारण मतलब पशुओं को चराने से वनस्पति जगत को नुकसान हो रहा है। ठीक है, अत्यधिक पशुओं को चराने से भी वनस्पति जगत का नुकसान हो रहा है। तो इस प्रकार से ये चार पॉइंट है जिसके कारण वनस्पति जात और प्राणी जात का ह्रास हो रहा है और यही मानव क्रियाएँ हैं। पहली वनों की अत्यधिक कटाई से, दूसरा अवैध शिकार से, तीसरा जनसंख्या वृद्धि से और चौथा है अति पशुचारण से।
इसके बाद अगला प्रश्न नंबर चौथा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 120 शब्दों में दीजिए। इसका पहला, भारत में विभिन्न समुदायों ने किस प्रकार वनों और वन्य जीव संरक्षण और रक्षण में योगदान किया है, विस्तार पूर्वक विवेचना करें। तो हमें यह बताना है कि भारत में जो विभिन्न समुदाय पाए जाते हैं, उन्होंने वनों और वन्य जीवों के संरक्षण में क्या योगदान दिया है। तो इसका उत्तर अब हम लिखेंगे। इसका उत्तर है, भारत में विभिन्न समुदायों में प्रकृति संरक्षण के पारंपरिक तरीके हैं। कुछ समाज कुछ विशेष पेड़ों की पूजा करते हैं और आदिकाल से उनका संरक्षण करते आ रहे हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजातियां महुआ और कदम्ब के पेड़ों की पूजा करते हैं। ओडिशा और बिहार की जनजातियां शादी के दौरान इमली और आम के पेड़ की पूजा करती है। भारत में विभिन्न समुदायों में प्रकृति संरक्षण के पारंपरिक तरीके हैं। कुछ समाज कुछ विशेष पेड़ों की पूजा करते हैं और आदिकाल से उनका संरक्षण करते आ रहे हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजातियां महुआ और कदम्ब के पेड़ों की पूजा करते हैं। ओडिशा और बिहार की जनजातियां शादी के दौरान इमली और आम के पेड़ की पूजा करती है। तो इस प्रकार से यह इसका उत्तर है। इसके बाद इसी का अगला जो प्रश्न यहाँ पूछा गया, इसी प्रश्न नंबर चौथे का दूसरा है, वन और वन्य जीव संरक्षण में सहयोगी रीति रिवाजों पर एक निबंध लिखिए। वन और वन्य जीव संरक्षण में सहयोगी रीति रिवाजों पर एक निबंध लिखिए। तो इसका उत्तर है, भारतीय समाज में वन और वन्य जीव संरक्षण की सदियों पुरानी परंपराएं एवं रीति रिवाज चले आ रहे हैं, जिसमें प्रकृति को सुरक्षित रखने के उपाय किए जाते हैं। इन्हीं विश्वासों ने वनों को मूल एवं कौमार्य रूप में बचाकर रखा है, जिन्हें पवित्र पेड़ों के झुरमुट, देवी देवताओं के वन, ठीक है, पवित्र पेड़ों के झुरमुट का अर्थ है देवी देवताओं के वन कहते हैं। वन के इन भागों में किसी और को छेड़छाड़ करने नहीं दिया जाता। कुछ समाज विशेष पेड़ों की पूजा करते हैं। राजस्थान में बिश्नोई गांवों के आसपास आप काले हिरण, चिंकारा, नीलगाय और मोरों के झुंड देख सकते हैं, जो समुदाय का अहम हिस्सा है, कोई उन्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो इस प्रकार से इसका उत्तर एक बार फिर से इसको देख के समझ लेंगे। भारतीय समाज में वन और वन्य जीव संरक्षण की सदियों पुरानी परंपराएं रीति रिवाज चले आ रहे हैं, जिसमें प्रकृति को सुरक्षित रखने के उपाय किए जाते हैं। इन्हीं विश्वासों ने वनों को मूल एवं कौमार्य रूप में बचा कर रखा है, जिन्हें पवित्र पेड़ों के झुरमुट, देवी देवताओं के वन कहते हैं। वन के इन भागों में किसी और को छेड़छाड़ करने नहीं दिया जाता। कुछ समाज विशेष पेड़ों की पूजा करते हैं। राजस्थान में बिश्नोई गांव के आसपास आप काले हिरण, चिंकारा, नीलगाय और मोरों के झुंड देख सकते हैं, जो समुदाय का अहम हिस्सा है। कोई उन्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो इस प्रकार वन और वन्य जीव संरक्षण में सहयोगी रीति रिवाजों के बारे में हमें यहाँ लिखना था, जो हमने यहाँ लिख दिया है। और इस प्रकार अध्याय दो के सभी प्रश्नोत्तर कंप्लीट हो चुके हैं। इसके अलावा भी इसमें जो दो दो और तीन नंबर के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, जो कुछ बुक में से अलग से बनेंगे, उसकी हम अलग से तैयारी करेंगे। या आपके पाठ्य पुस्तक के प्रश्नोत्तर थे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।